ISI pro Khalistan group को फाइनेंशियली और ऑर्गेनाइजेशनली सपोर्ट करती है। अमेरिकन गवर्नमेंट ने India की मुसलसल इन शिकायत पे कि
जय हिंद दोस्तों, Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज Pak media बात कर रहा है कैसे अमेरिका के एक थिंक टैंक Hudson institute ने pakistan का जो रोल है khalistan मूवमेंट में उसको पूरा एक्सपोज कर दिया है। Hudson institute ने अपने रिपोर्ट में ये कहा है कि pakistan khalistan को समर्थन करता है और इसके पीछे ISI का हाथ है और pakistan ये इसलिए करता है ताकि वो भारत को डिस्टेबलाइज कर सके। और इन्होंने माना है कि pakistan ये शुरू से करता आ रहा है और pakistan इस khalistan मूवमेंट के पीछे बहुत सारा पैसा लगाता है और अमेरिका को भी ये अच्छी तरह से पता है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके ये वीडियो देखते हैं।
Pakistan intelligence agency, inter services intelligence, ISI pro Khalistan group को फाइनेंशियली और ऑर्गेनाइजेशनली सपोर्ट करती है। Hudson institute America का एक बहुत बड़ा थिंक टैंक है। एक रिपोर्ट पेश की कि Khalistan, Pakistan playbook of destabilization, Khalistan separatist activism within America,
और ये जो सो कॉल्ड khalistan की ये बात करते हैं, खा-, सिखिज्म के दो तीन बड़े इंपॉर्टेंट स्थल है। एक है करतारपुर साहब, एक है ननकाना साहब, एक है लाहौर।
बिल्कुल, बिल्कुल।
Khalistan के नक्शे में आधा हिंदुस्तान है सो कॉल्ड khalistan के, ना करतारपुर साहब है, ना ननकाना साहब है, ना लाहौर है। मैं कह रहा हूं तो इसका आपको पता लग गया वो नक्शा भी किसने बनाया है।
जिसमें कश्मीरी और खालिस्तानी टेररिस्ट ग्रुप 55 टेररिस्ट ग्रुपों के आपस के कनेक्शन के बारे में इन्होंने रिपोर्ट बनाई है और ये अमेरिका में ओपनली काम करते हैं और ये बाका-, बाकायदा फंडिंग, सपोर्ट और मिलिट्री ट्रेनिंग pakistan से लेते हैं। ये Hudson institute की रिपोर्ट मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ, अपनी तरफ से कुछ नहीं बता रहा।
सर एक चीज़ और है क्योंकि अ, pakistan के हवाले से भी बहुत सारी बातें होती हैं कि जी pakistan khalistan मूवमेंट को सपोर्ट करता है, ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं। तो डू यू थिंक सर कि इस वक्त जो pakistan, क्योंकि आप तो अभी देख के भी गए और यकीनन अगर यहाँ ना भी है वो आप यकीन पता हालात सबको मालूम है pakistan के, तो आपको लगता है कि pakistan के पास इतने रिसोर्सेज़ है कि इतनी बड़ी मूवमेंट को क्रिएट किया जा सके और उसको फंडिंग की जा सके और सारा कुछ करके एक अफ़रा-तफ़री मचाई जा सके?
खालिस्तानी ग्रुप्स जो कि अमेरिका में है, नॉर्थ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका का मतलब USA और कनाडा, जो नॉर्थ अमेरिका में खालिस्तानी ग्रुप्स हैं, इनकी एक्टिविटीज़ को अमेरिकन गवर्नमेंट को इन्वेस्टिगेट करना चाहिए और देखना चाहिए कि ये कानून के ख़िलाफ़ तो कोई चीज़ नहीं करते और इनकी एक्टिविटीज़ से कहीं वापस ऐसी सिचुएशन ना हो जो 1980s में india में वायोलेंस शुरू हुई थी खालिस्तानी मूवमेंट की तरफ से। अमेरिकन गवर्नमेंट ने india की मुसलसल इन शिकायत पे कि pakistan सपोर्टेड खालिस्तानी मिलिटेंट्स अमेरिका से ऑपरेट करती है, उस पे अमेरिकन गवर्नमेंट ज़्यादा ध्यान नहीं देती, इसलिए कि अमेरिका को अपनी जंगों के लिए लॉजिस्टिक सपोर्ट pakistan से मिलती है, ख़ास तौर पे 9/11 के बाद अफ़गानिस्तान में। और दूसरा चाइना आ, एक अमेरिका का डेजिग्नेटेड दुश्मन है, तो इस हवाले से अमेरिका pakistan के ख़िलाफ़ भारत की इन शिकायत पे ज़्यादा ध्यान नहीं देता। और pakistan की बचत का एक ये भी वजह है कि जब भी अमेरिका ने यूनाइटेड नेशंस में pakistan बेस्ड टेररिस्टों के नाम पेश किए तो चाइना ने वो रेजोल्यूशन ब्लॉक कर दिए।
बेकार सी मूवमेंट में अगर कोई कर रहा है तो वो pakistan को ही नुकसान पहुंचा रहा है, उनके रिसोर्सेज, उनके, क्योंकि इसका कोई फ़ायदा नहीं है।
हुँ।
अ, अगर ये हो रहा है, यानी जब ये करतारपुर वाला काम हुआ था ना, तो बड़ा वहां पे जनरल बाजवा गए थे, तो वहां पे खालिस्तानी भी थे।
बिल्कुल। जी, बिल्कुल।
तो मैंने वहां ही कह दिया था एक प्रोग्राम में कि ये काम गलत है, क्योंकि अगर खालिस्तानी भी आएंगे तो ये करतार सिंह, करतारपुर और is not the new friendship between India and Pakistan. तो वही वाली बात लगती है। यानी बहुत लोग कहते हैं कि pakistan इनको सपोर्ट करता है, ये which is not very surprising अगर वो कर रहे हैं, pakistan में कर रहे हैं, लेकिन अगर कर रहे हैं तो they are wasting Pakistan energies on on a movement which has no chance of succeeding.
हुँ।
ठीक है, पहले हम कश्मीर का करके हमने नहीं देख लिया तो वहां क्या हल की है।
राइट, राइट, राइट। बिल्कुल, यस, एग्ज़ैक्टली।
तो अगर कश्मीर का नहीं हम कर सके तो खालिस्तानियों की मदद करने से हमें क्या फ़ायदा होगा?
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो अमेरिका की जो रिपोर्ट आई है ये कोई हैरानी की बात नहीं है और अमेरिका ने अभी सिर्फ ये माना है khalistan को pakistan 80 से समर्थन देता आ रहा है। अमेरिका ने तब इसीलिए कुछ नहीं कहा क्योंकि तब pakistan अमेरिका का पार्टनर था रशिया के खिलाफ अफगानिस्तान के जंग के लिए, और इसीलिए ना अमेरिका ने इसके ऊपर कुछ कहा, उल्टा अमेरिका ने pakistan की मदद की khalistan के समर्थन में। और इसीलिए जब इनके ऊपर भारत के अंदर क्रैकडाउन शुरू हुआ तो ये अमेरिका या कनाडा भाग गए क्योंकि उन्हें पता था कि अमेरिका और कनाडा उन्हें बचाएंगे क्योंकि वो pakistan के गुंडे हैं। तब अमेरिका pakistan को समर्थन कर रहा था क्योंकि उन्हें pakistan की ज़रूरत थी, जैसे मैंने कहा कि रशिया के मामले पे। तो ये खालिस्तानी हमेशा से ही pakistan के एजेंट थे जिन्हें अमेरिका का भी समर्थन था। पर यूएसएसआर के कोलैप्स के बाद और अफगानिस्तान से निकलने के बाद अमेरिका को pakistan की कोई ज़रूरत नहीं थी, तो अमेरिका ने pakistan को khalistan पे समर्थन करना भी बंद कर दिया। पर pakistan ने इन khalistan के आतंकियों को समर्थन करना कभी बंद नहीं किया। तो अभी जो अमेरिका ने माना है ये कोई हैरानी की बात नहीं है। अमेरिका को 80 से पता था कि खालिस्तानियों को समर्थन और पैसा कहाँ से आ रहा है। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि pakistan कितना भी khalistan को समर्थन करे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि भारतीय जो सिख है वो बहुत ही ज़्यादा प्रो india है और भारत में khalistan का कोई ट्रैक्शन नहीं है। तो pakistan कितना भी पैसा लगाए इन आतंकियों के ऊपर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और भारतीय स्टेट इनसे कैसे डील करना है वो अच्छी तरह से जानती है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.